uttarakhand के खटीमा से एक खबर आई है। ये खबर आंखें खोलने के लिए काफी है। इस तरीके की घटना आपके साथ कभी भी घटित हो सकती है, इसलिए इस खबर को आप आखिर तक जरूर देखिएगा। साथ-साथ मुख्यमंत्री जी, इस खबर का संज्ञान आप जरूर लीजिएगा अगर ये रिपोर्ट आप या आपकी टीम का कोई सदस्य देख रहा है तो। ये एक आम आदमी की जिंदगी से सीधा जुड़ा हुआ सवाल है। बहुत आसानी से जो इलाज उपलब्ध कराया जा सकता था वो इलाज कर्मचारियों या मेडिकल स्टाफ की लापरवाही के कारण एक गर्भवती महिला को नहीं मिलता और आखिर में वो गर्भवती महिला एक पार्क में बच्चे को जन्म दे देती है। तीन-तीन अस्पतालों में भटकने के बाद महिला को इलाज क्यों नहीं मिला, ये जवाब तलाशने की हम कोशिश कर रहे हैं। हम एक गुजारिश मुख्यमंत्री, उनके स्टाफ, स्वास्थ्य मंत्री, उनके स्टाफ और तमाम प्रशासनिक महकमों से करते हैं कि अगर कोई पीड़िता आपके अस्पताल में पहुंचती है तो पहले उसका इलाज किया जाना चाहिए, ना कि बहानेबाजी बनाकर उसे एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल में रेफर करने का सिर्फ पल्ला झाड़ने का काम किया जाना चाहिए। पूरा वाकया क्या है ये मैं आपको बताता हूं, लेकिन आगे बढ़ूं इस प्रकरण पर उससे पहले आपसे आग्रह है, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिए। नमस्कार, मैं हूं Manmohan_Bhatt. खटीमा एक छोटा सा कस्बा है, छोटा सा शहर है। यहां पर स्वास्थ्य की सुविधाएं बेहद सीमित हैं। हम सब लोग जानते हैं कि दूर दराज के क्षेत्रों में सब जगह सारी सुविधाएं उपलब्ध नहीं हो सकती। प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र यहां पर उपलब्ध है और उसको शायद बेहतर बनाने की पूरी कोशिश पिछले 20-22 वर्षों में की गई है, लेकिन स्टाफ ने एक गर्भवती महिला को यहां से हल्द्वानी रेफर कर दिया, हल्द्वानी यानी कि मेडिकल कॉलेज में। एक महिला जिसका नाम प्रीति है, वो अपने पति और सास के साथ अस्पताल में पहुंची। प्रसव पीड़ा से महिला तड़प रही थी। अस्पताल कर्मियों ने उस पर बहुत ज्यादा गंभीरता से शायद विचार नहीं किया, इसलिए महिला और उसके परिवारों ने उसका ऑपरेशन करने की मांग की। अस्पताल ने कहा कि ऑपरेशन की सुविधा इस अस्पताल में उपलब्ध नहीं है, इसलिए उसे Sushila Tiwari medical college Haldwani refer किया जा सकता है। इस पर जो परिवार है उसने हामी भर दी। ये परिवार हल्द्वानी मेडिकल कॉलेज पहुंच जाता है।
जब वहां पर महिला का चेकअप होता है तो अस्पताल प्रशासन कहता है कि किसी भी तरीके के ऑपरेशन की आवश्यकता महिला को नहीं है, लेकिन महिला प्रसव पीड़ा से तड़प रही थी। महिला ने आग्रह किया कि उसका ऑपरेशन कर दिया जाए वरना उसकी जान चली जाएगी, लेकिन अस्पताल प्रशासन ने इस पर कोई गंभीरता से ध्यान नहीं दिया और कहा कि यदि आपको ज़्यादा समस्या है तो हम आपको रेफर कर देते हैं। इसके बाद महिला को महिला चिकित्सालय में रेफर कर दिया गया। महिला चिकित्सालय जब ये पूरा परिवार पहुंचा तो वहां पर भी इन्हें कोई उपचार नहीं मिला। वहां पर जो नर्स थी उसने बिना देखे ही ये कह दिया कि यहां पर ऑपरेशन फिलहाल संभव नहीं है और सामान्य प्रक्रिया के तहत आपका डिलीवरी हो जाएगी। ये पूरा का पूरा प्रकरण रात का है, रात 10-11 बजे से सुबह 4 बजे तक का ये पूरा प्रकरण है। आप अंदाजा लगाइए कि एक महिला प्रसव पीड़ा से तड़प रही है, वो खटीमा से पहले हल्द्वानी आती है, हल्द्वानी के मेडिकल कॉलेज में उसका उपचार नहीं मिलता उसको, और उसके बाद उसे महिला चिकित्सालय में रेफर कर दिया जाता है। महिला चिकित्सालय में मौजूद नर्स बिना डॉक्टर की अनुमति के प्रसव पीड़ा से तड़प रही महिला को वापस मेडिकल कॉलेज जाने के लिए कह देती है। इस बीच जब ये पूरा परिवार अस्पताल के बाहर सुशीला तिवारी मेडिकल कॉलेज जाने का इंतजार कर रहा था तो महिला का प्रसव पीड़ा इतना बढ़ जाता है कि वहीं उसकी डिलीवरी पार्क में ही हो जाती है। इसके बाद महिला अस्पताल में हल्ला मच जाता है और आनन फानन में महिला और बच्चे को अस्पताल में भर्ती कर दिया जाता है। लेकिन यहां पर कुछ सवाल खड़े हो गए हैं। पहला सवाल कि क्यों एक महिला को जो प्रसव पीड़ा से तड़प रही थी उसे खटीमा जैसे शहर में इलाज नहीं मिला। उस महिला को खटीमा से हल्द्वानी मेडिकल भेजा गया। एक सामान्य प्रक्रिया है कि कहीं पर भी सारी सुविधाएं उपलब्ध नहीं हो सकती, इसलिए बड़े अस्पताल में उसको रेफर कर दिया गया। हल्द्वानी मेडिकल कॉलेज के स्टाफ ने भी कोई गंभीरता के साथ क्यों महिला का इलाज नहीं किया, उसे संतुष्ट नहीं किया और उसे क्यों महिला चिकित्सालय में भेज दिया। और महिला चिकित्सालय पूरे प्रशासन पर सवाल है कि वहां की नर्स ने बिना डॉक्टर की अनुमति के महिला को वापस सुशीला तिवारी मेडिकल भेजने के लिए रवाना कर दिया। ये शायद सामान्य प्रक्रिया का हिस्सा है। अस्पतालों के भीतर रात को जो कुछ होता है उसका ये एक उदाहरण है। आमतौर पर दिन में चाक चौबंद नजर आने वाले अस्पतालों में रात होते होते जो नर्सिंग स्टाफ है वो कुछ इस तरीके की हरकत करता ही रहता है और ये घटना इसका सीधा उदाहरण है। सरकार ने तमाम सुविधाएं जुटाने का दावा किया है, कई जगह तमाम सुविधाएं जुटाई भी जा चुकी हैं, लेकिन प्रशासन जो अस्पताल का होता है, नर्सिंग स्टाफ जो अस्पताल का होता है, उसकी कार्यशैली सवालों के घेरे में आ जाती है जब इस तरीके की घटनाएं सामने आती हैं।
कई सवाल खड़े हो रहे हैं। तीनों अस्पतालों की भूमिका संदेह के घेरे में है। तीनों अस्पतालों से सवाल तो पूछा ही जाना चाहिए कि आप एक महिला का उपचार समय पर क्यों नहीं कर पा रहे थे, और अगर आप किसी का उपचार नहीं कर पा रहे थे तो उसे सांत्वना देकर उसे रोकने की कोशिश आप क्यों नहीं कर रहे थे। सिर्फ इस बात को बता देना कि महिला ने खुद ही लिख कर दे दिया कि उसे रेफर कर दिया जाए, ये कहने के बाद आपने अपना पल्ला ही झाड़ लिया है। अस्पताल प्रशासन को इस तरीके की कार्यशैली से बचना ही चाहिए था। अब मुख्यमंत्री Pushkar singh dhami, स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर धन सिंह रावत, इन लोगों से ये गुजारिश हम लोग भी करते हैं कि आप इस घटना का संज्ञान जरूर लें और अस्पतालों में इस तरीके की घटना भविष्य में ना हो, ये एश्योर इस देश, इस प्रदेश की जनता को जरूर करें। मैं आपको बताऊं, खटीमा वो शहर है जहां का प्रतिनिधित्व मुख्यमंत्री Pushkar singh dhami ने दो बार किया है। हालांकि तब वो मुख्यमंत्री नहीं थे। मुख्यमंत्री बनने के बाद 2022 में खटीमा की जनता ने Pushkar singh dhami को धोखा दे दिया। आमतौर पर जब किसी को इलाज नहीं मिलता तब वो दूसरी जगह रेफर किए जाने की मांग करता है, लेकिन अस्पताल प्रशासन और उसके कर्मचारियों को पीड़िता के दर्द को समझना चाहिए था। खैर, अब ये मामला सबके संज्ञान में आ चुका है। देखना यह है कि मेडिकल जो विभाग है और सरकार वो क्या कार्रवाई ऐसे अस्पतालों पर करती है, क्योंकि इन अस्पतालों में बेसिक सुविधाएं सारी मौजूद हैं जो इस प्रसव पीड़ा के दर्द से करा रही महिला को दी जा सकती थी। इन्होंने क्यों नहीं दी वो सुविधाएं, ये अपने आप में एक बड़ा सवाल है। देखना होगा भविष्य में समस्याओं का समाधान कैसे होता है। साथियों, हमारी आज की इस रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही। अगली रिपोर्ट में आपसे एक बार फिर मुलाकात होगी। जाने से पहले आपसे दो विशेष आग्रह है हमेशा की तरह, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिए, और ये रिपोर्ट अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, इसे शेयर करके अपने मित्रों तक जरूर पहुंचाइए। नमस्कार।